डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Study With Dular में। तो बच्चों, यहाँ पे Class 2 का इंग्लिश बुक है, Ch 7 thefatherofthenation। तो आप लोगों को ध्यान से देखना है चैप्टर में कैसे पढ़ता हूँ और आप लोगों को चैप्टर समझना है, फिर मैं इसका क्वेश्चंस जितने हैं वो सारे मैं सॉल्व कर दूंगा। तो चलिए साथ में पढ़ते हैं। Do you know who is the father of our nation? क्या आपको पता है कि हमारे देश के राष्ट्रपिता कौन है? India is our nation. Bharat हमारा राष्ट्र है, देश है। There was a great man born in our nation. हमारे देश में एक बहुत ही महान व्यक्ति ने जन्म लिया था। He was mahatmagandhi. वह mahatmagandhi थे। Before this name his name was Mohandas Karamchand Gandhi. उनका पहले का नाम जो है मोहनदास करमचंद गांधी, मतलब उनका पूरा नाम, फुल नेम जो है मोहनदास करमचंद गांधी था। People called him Bapu, लेकिन लोग उसे प्यार से बापू कहकर पुकारते थे, Bapu. mahatmagandhi was born on 2 October 1869। mahatmagandhi का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। He was born at Porbandar in Gujarat. उनका जन्म गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान में हुआ था। His father's name was Karamchand Gandhi. उनके पिता का नाम करमचंद गांधी था। His mother's name was Putlibai, और उनके, उनकी माता का नाम पुतलीबाई था। His mother was a very pious lady. उनकी माता एक धार्मिक लेडीज थी, बहुत ही धार्मिक। अधिक समय उनका पूजा पाठ और, अ, इस तरह के कार्यों में बीतता था। She wanted to make him a man of character. वह चाहती थी कि एक अच्छे आदमी का चरित्र mahatmagandhi के अंदर उत्पन्न कर सके, उनको एक अच्छे इंसान बना सके। Gandhi ji was obedient to his parents. Gandhi ji अपने माता-पिता के ओबीडियंट मतलब आज्ञाकारी पुत्र थे, उनकी बातों को मानते थे। He was very truthful since his childhood. वे बचपन से ही बहुत ही सच बोलने वाले सच्चे व्यक्ति थे। वह बचपन से ही बहुत ही सच्चे व्यक्ति थे। We know our country was slave. हम लोग जानते हैं कि हमारा देश गुलाम था। English man were ruling over our country. अंग्रेज हमारे देश में शासन कर रहे थे। They were from other country. वे दूसरे कंट्री से थे, वे विदेशी थे। They had no love and sympathy for our country man. वे हमारे देशवासियों के प्रति उनके अंदर जो है हमारे देशवासियों के प्रति ना कोई प्यार था और ना ही कोई सहानुभूति थी। Their behaviour was bad with Indian. उनका व्यवहार भारतीयों के साथ बहुत बुरा था। Gandhi ji did not like all. Gandhi ji को ये सारी चीज़ें पसंद नहीं थी। गांधी जी को उनके व्यवहार पसंद नहीं थे। He came ahead to make India free from the English rule. वे आगे आए हमारे देश को अंग्रेजी शासन से आज़ाद कराने के लिए, मतलब वे एक लीडर बने। He fought for the freedom of India. उन्होंने भारत की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी। After a long struggle Gandhi ji made our country India free. बहुत ही लंबे संघर्ष के बाद, मतलब कई सालों तक यह लड़ाई चली और बहुत ही लंबे संघर्ष के बाद गांधी जी हमारे देश को, भारत को आज़ाद करवा दिए। India become free on fifteenth August 1947 और हमारा देश भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हो गया। Gandhi ji was a great man. Gandhi ji एक महान व्यक्ति थे। He gave us free India. उन्होंने हमें आज़ाद भारत दिया। He gave us the lesson of truth and ahimsa. उन्होंने हमें सच्चाई और अहिंसा का पाठ पढ़ाया, पाठ सिखाया। He did not tell a lie. वे झूठ कभी नहीं बोलते थे। He was fond of children. वे बच्चों से बहुत ही प्रेम रखते थे। He loved children very much. वे बच्चों को बहुत प्यार करते थे। He was a lover of peace. और वे शांति के पुजारी थे। वे किसी तरह का अहिंसा नहीं चाहते थे, इसीलिए वो शांति प्रिय थे, शांति प्रिय व्यक्ति थे। He loved Harijans very much. वे हरिजन को भी बहुत प्यार करते थे। हरिजन का मतलब आज के समाज में, जिसे आज के समाज में या कल से ही कहें, मतलब गांधी जी के समय से कहें, उस समय भी छोटे जाति के लोगों को नीच दृष्टि से देखा जाता था। आज भी हमारे समाज में वही व्याप्त है, लेकिन उस समय ज़्यादा था, अब कम है। तो उन लोगों से, नीच जाति के लोगों से भी गांधी जी बहुत प्रेम रखते थे। वे जानते थे कि जाति पाति कुछ नहीं होता, ये यहाँ का बनाया हुआ चीज़ है। Gandhi ji was shot dead on 30 January 1948 by Nathuram Godse. Gandhi ji को 30 जनवरी 1948 ईस्वी में नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। He dead with हे राम, और गांधी जी हे राम शब्द अंत में बोलकर उनकी मृत्यु हुई थी। Now Gandhi ji is no more in the world. अब गांधी जी हमारे बीच नहीं हैं, इस दुनिया में नहीं हैं। But he is alive because of his great deeds. लेकिन फिर भी वे अपने अच्छे कर्मों के कारण वे आज भी हमारे बीच जीवित हैं, आज भी हमारे दिलों में वे जीवित हैं।
We call him the father of the nation, हम लोग उन्हें राष्ट्रपिता कहते हैं, राष्ट्रपिता के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। देखिए यहाँ पे जो वर्ड्स दिया हुआ है आप लोग इसको पढ़कर ज़रूर याद कर लें। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका एक्सरसाइज शुरू हो जा रहा है। यहाँ पे भरने के लिए दिया हुआ है he was a good boy, they were good boys. यहाँ पे सिंगुलर और प्लुरल वाज और वेयर, जहाँ पे सिंगुलर हो वहाँ पे वाज और जहाँ पे प्लुरल हो वहाँ पे वेयर लगाना है। ये there was a great man, his name was mahatmagandhi, those boys were, ये बॉयज़ है यहाँ पे प्लुरल है तो यहाँ पे वेयर हो जाएगा। His mother's name was, mother's, mother's माँ तो एक ही होते हैं इसलिए यहाँ पे वाज हो गया। और they were going to Patna, वे लोग पटना जा रहे थे। Gandhi ji was fond of children, तो गांधी जी, गांधी जी सिंगुलर नंबर हो गया तो यहाँ पे वाज हो गया। अब यहाँ पे क्या करने के लिए कह रहा है, pick out naming words given below. यहाँ पे जो नेमिंग वर्ड है उसको हम बाहर निकाल देंगे। पिक आउट mahatmagandhi, तो ये भी टिक आउट हो जाएगा। उसके बाद फादर, ये भी टिक आउट हो जाएगा। उसके बाद ही, दे, ये सब नहीं होगा, कटा हुआ है। मदर, ये भी बाहर निकलेगा, पिक आउट हो जाएगा, यहाँ पे अंडरलाइन कर दिया गया है। उसके बाद इज, इज नहीं होगा। कंट्री, कंट्री होगा, इसमें अंडरलाइन किया हुआ है। ग्रेट, ग्रेट नहीं हो रहा है तो यहाँ पे काट दिया गया है। चिल्ड्रेन, चिल्ड्रेन इसको अंडरलाइन कर दिया गया है। उसके बाद डेड, चिल्ड्रेन होगा, डेड नहीं होगा, काट दिया गया है। हिम नहीं होगा, काट दिया गया है। नेशन होगा, यहाँ पे अंडरलाइन किया गया है। तो ये हो गया, आप कंप्लीट कर लेंगे इसको, सिर्फ अंडरलाइन कर देना है। अब आगे क्या क्या कहा गया है, write one word for each word similar in meaning, मतलब जो है इसका सिनोनिम्स लिखना है, मतलब मीनिंग वही होना चाहिए, वर्ड दूसरा होना चाहिए। नेशन का कंट्री दिया हुआ है, कंट्री आप सही से लिख लेंगे। पेरेंट्स, पेरेंट्स का father and mother. Slave, slave servant Ghulam. Child, baby, pious, religious, religious, ठीक है। स्क्रीन में मैं आप लोगों को, अ, इसका वर्ड्स लिख कर दे दूंगा, स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। पेरेंट्स का यहाँ पे दिया हुआ है ऑलरेडी, देखिए यहाँ पे मदर एंड फादर दिया हुआ है। तो इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर लेंगे। चलिए इसमें देखते हैं और आगे क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 4 में यहाँ पे ये जंबल वर्ड को ठीक करने के लिए कहा गया है। फादर दिया गया है, उसके बाद यहाँ पे नेशन हो गया, नेम, और यहाँ पे मदर दिया गया है, प्यूस, इंडियन, स्ट्रगल, चाइल्ड और वेरी, ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद यहाँ पे right, R for right, W for wrong, R और डब्ल्यू यहाँ पे लगाना है। इंडिया इज आवर कंट्री सही है, यहाँ पे आर हो गया। The name of my country is Bihar, wrong है, यहाँ पे डब्ल्यू हो गया। Bihar is a big nation, यहाँ पे रॉन्ग हो गया। People called Gandhi ji as Bapu, ये सही है, राइट हो गया R. Bapu ji called as the father of Bihar, तो ये रॉन्ग है, डब्ल्यू हो गया। और India became free on 15 August 48 दिया हुआ है, 48 यहाँ लिखा हुआ है तो यहाँ पे ये रॉन्ग हो गया, ठीक है। Gandhi ji was a lover of peace, शांति की प्रिय, गांधी जी शांति प्रिय थे, तो यहाँ पे रॉन्ग लिखा गया है। Gandhi ji was a lover of peace, यहाँ पे नहीं नहीं राइट राइट लिखा गया है, ये आर होगा। चलिए ठीक है। इसके बाद क्या दिया हुआ है, से दिज वर्ड्स, यहाँ पे इस वर्ड को आप लोगों को पढ़ना है। People, father, mother, parents, sympathy, fought, freedom, children, dead, peace. उसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे इसमें क्वेश्चंस फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन भी दिया गया है, इसलिए आप आराम से इसको भर सकते हैं। जैसे कि Gandhi ji's mother was a pious, pious कहीं पे दिया हुआ है, दिया हुआ है यहाँ पे प्यूस लेडी, ठीक है। The dash of English man was bad with Indians, तो बिहेवियर हो जाएगा यहाँ पे बी नंबर में बिहेवियर। उसके बाद सी नंबर में Gandhi ji fought for the freedom of nation, तो फ्रीडम यहाँ पे दिया हुआ है, देश की आज़ादी के लिए, भारत की आज़ादी के लिए गांधी जी ने लड़ाई किया था। Gandhi ji is no more in the world, world अब इस दुनिया में गांधी जी नहीं है। Englishman were ruling over our country, कहाँ कंट्री है, यहाँ पे है कंट्री, ठीक है। और लास्ट में दिया हुआ है Gandhi ji is called as thefatherofthenation, father of the nation called, यहाँ पे दिया हुआ कॉल्ड, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया यहाँ पे। अब लास्ट जो है क्वेश्चन आंसर इस चैप्टर का 8 नंबर में यहाँ पे है, what is the name of our country, तो इंडिया इसका हो जाएगा। आपको आंसर जो है स्क्रीन पे मैं लिख कर दे दूंगा। Whom do we called Bapu, हम लोग बापू किसे कहते हैं। When was mahatmagandhi born, mahatmagandhi का जन्म कब हुआ था। Write the names of father and mother of mahatmagandhi, mahatmagandhi के माता पिता का नाम लिखना है। Did Gandhi ji tell a lie, क्या गांधी जी झूठ बोलते थे। When was Gandhi ji shot dead, Gandhi ji को गोली मारकर कब हत्या कर दी गई। Why is Gandhi ji alive, Gandhi ji आज भी जीवित क्यों हैं। तो इस तरह का यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसका आंसर आप लोगों को स्क्रीन पे मिल गया होगा। इस तरह से यहाँ पे ये चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।